वीडियो के शुरू में ही मैं आप लोग को बता देना चाहता हूं कि ये वीडियो मैं किसी का पक्ष विपक्ष करके नहीं बना रहा हूं, कोई भेदभाव करके नहीं बना रहा हूं। ये वीडियो मैं वही बता रहा हूं जिसमें जो कि बात सच है, जो कि आज तक के इस आर्टिकल को देख के मैं आप लोगों को बता रहा हूं कि जो एक gram pradhan की salary होती है, जो हमारे gaon ka Mukhiya होता है, उसकी salary कितनी होती है, जो गवर्नमेंट के तरफ से उसको salary मिलती है वो एक्चुअली में कितनी मिलती है, ये यहाँ पर आप देख सकते हैं। जो उनकी salary होती है गवर्नमेंट के हिसाब से वो उनको केवल पैंतीस सौ रुपये मिलता है। इसमें आप देख सकते हैं ये आज तक का आर्टिकल है, इसमें मैंने पूरा पढ़ के, और ये वीडियो मैं ऐसे नहीं बना रहा हूँ, ये मैंने रिसर्च करके पूरा गूगल सर्च करके कई सारी वेबसाइट को सर्च करके मैं ये वीडियो आप लोगों के लिए लाया हूँ। इसमें आप देख सकते हैं कि एक जो हमारे गांव का gram pradhan होता है उसकी एक्चुअल में सरकार तरफ से जो salary होती है वो उसको कितनी मिलती है, तो केवल उसको पैंतीस सौ रुपये मिलती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं वो किस किस चीज़ों का उनको मिलता है। ये तो ये एक नंबर वन बात होगी। दूसरी बात मैं आप लोग को बताने वाला हूँ वो देख, नंबर टू, गांव का बजट कितना आता है। अगर आपका गांव छोटा है, ज़्यादा क्षेत्रफल का नहीं है, छोटा गांव है, तो आपका जो बजट होगा वो तीन से चार लाख रुपए के आसपास होगा। अगर आपके गांव में ज़्यादा आबादी है, अगर आपके गांव का क्षेत्रफल काफ़ी बड़ा है, तो ये जो इन पैसे हैं ये आठ से दस लाख रुपए भी हो सकता है। ये हर गांव का और हर पंचायत का अलग-अलग होता है और ये साल का बजट है, इतना के तकरीब आता है। ये आज तक के आर्टिकल में भी लिखा हुआ है, आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, मैंने मेंशन कर दिया है। तो ये हो गया नंबर दो बात। और नंबर तीसरा मैं नंबर थ्री, gram pradhan को जो भी साल का बजट मिलता है, जो भी साल के पैसे मिलते हैं, उससे उसको क्या-क्या काम करना है सरकार के अनुसार। आपको सड़कें बनानी है, मनरेगा में काम कराना है, नदी नाले को साफ सफाई कराना है, पशुओं, ग्राम के लोगों के पशुओं के लिए पानी की व्यवस्था करनी है और सड़कें बनानी है, अदर अदर जो भी अलग काम होता है, पानी का ट्यूबवेल लगाना है। काफ़ी सारे ऐसे काम होते हैं जो कि मंदिर मस्जिद कई सारे अलग-अलग जातिवाद का होता है, उसके लिए भी आप अलग-अलग व्यवस्था करनी पड़ती है मंदिर मस्जिद के हिसाब से। ये सारा कुछ इस आर्टिकल में लिखा हुआ है, आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं पूरा। ये मैंने आपको मोटा-मोटा बता दिया। ये भी ये सारे काम gram pradhan को करना होता है साल में। हर पाँच साल में एक gram pradhan की चुनाव होता है। इस पाँच साल में जो भी ये काम है ये उनको करके दिखाना होता है। तो आपके गांव में ये सारे काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है, आप खुद सोच लीजिए। आप वोट देने से पहले सोच लीजिए कि हम किसको वोट दे रहे हैं, ये सारे काम हमारे गांव में हो रहा है कि नहीं, हमारे गांव का विकास हो रहा है कि नहीं। ये सोच कर ही आपको किसी को भी वोट देना है, चाहे कोई भी हो। जातिवाद और भेदभाव करके वोट ना दे, ये बातों को आपको ध्यान रखना होगा। और नंबर फोर, यहाँ पर सोचने वाली बात यह है कि अगर gram pradhan की salary अगर पैंतीस सौ रुपये या पच्चीस सौ रुपये है, अभी तो फिलहाल में उसकी salary जो है वो पैंतीस सौ रुपये है इस आर्टिकल के अनुसार। जो भी आज तक का आर्टिकल है वो मैंने पढ़ के आप लोग को बता दिया है।
और अगर उनकी salary पैंतीस सौ रुपये है तो कैसे हर पाँच साल में कोई भी gram pradhan एक चार चक्के का गाड़ी ले लेता है और एक दुतल्ला खड़ा कर लेता है, मकान बना लेता है, ये इतने पैसे उसके पास कहाँ से आते हैं? सोचने वाली बात ये भी है, इस बात को हमें हमेशा गौर करना है। हम ग्रामवासियों को ये चीज़ सोचना होगा कि जो भी ग्राम में पैसा आता है वो हम लोगों का पैसा है, हमारा हक है उस पर। जो भी सरकार हमारे गांव का बजट तय करती है उसमें से सारा कुछ हमें मिलना चाहिए और ऐसा होता नहीं है। एक नदी नाला बनाना तो दूर की बात है, हमारे गांव में अगर कोई भी अगर एक बाथरूम के लिए भी किसी का पैसा आता है तो उसमें से भी उसको कुछ कमीशन देना पड़ता है, तब जाके उसका जो है बाथरूम का पैसा उसके अकाउंट में आ पाता है। तो ऐसे ऐसा तो चल रहा है हर गांव की हाल। हर गांव की तो मैं नहीं कहूँगा, कई ऐसे गांव हैं जो अच्छा खासा विकास कर रहे हैं, लेकिन कुछ ऐसे गांव हैं कि जिसमें यही सिस्टम चल रहा है। अगर इंदिरा आवास योजना हो गया या फिर pardhanmantri ग्राम योजना हो गया, इन सब का तभी उसको पैसा सारा मिल पाता है जब तक उसको कुछ कमीशन उसको देना नहीं होता है, तब तक उसको वो काम उसका होता ही नहीं है। ये सारे अधिकतर गांव का यही हाल है। अगर आपको ऐसा लगता है तो आप सोच समझ के किसी को भी वोट दीजिएगा, चाहे वो आपका जातिवाद अपने जात का क्यों ना हो, अगर आपका भाई ही क्यों ना हो, मैं तो ये बोलूँगा आपका भाई ही क्यों ना हो, कोई भी हो, आपको ये सब नहीं देख के आपको ये सोचना चाहिए कि हम आने वाले पाँच साल में किसको वोट दे रहे हैं, हमारे गांव का कैसा विकास होगा। अभी तो हम जो भी वो दे रहा है, जो भी वो खिला पिला रहा है, हम खा ले रहे हैं और उसमें उसको वोट दे दे रहे हैं, लेकिन इसी को हम पाँच साल तक हमें वही खाया पिया वो निकालेगा हमसे, ये भी आपको देखना है। कोई भी हो, ये जात पात करके आपको किसी को भी वोट नहीं देना। आपको अपने वोट की ताकत को पहचाननी है कि हमें किसको वोट देनी है, इस बात को आपको ध्यान रखना होगा। अगर आप अपने गांव का विकास चाहते हैं तो एक सही gram pradhan चुनना आपको आपके हक में है। आप किसको चुन सकते हैं, आपको अपने वोट की ताकत को ये पहचानना चाहिए और आपको यही सोच के किसी को भी वोट देना चाहिए। मैं ये नहीं कहूँगा, जो भी आपको अच्छा लगे, जो जिसने भी अच्छा काम किया है उसको आपको वोट देना चाहिए और वोटिंग सबको करनी चाहिए। आने वाले इलेक्शन में हम ज़रूर वोटिंग करेंगे। इन सबको आपको भी, लोगों को भी जागरूक करना है कि वोट देना बहुत ही ज़रूरी है और उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है कि एक सही नेता चुनना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। इसी तरह के वीडियो मैं आप लोगों के लिए लाता रहूँगा। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे पेज को लाइक करिए, अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और अगर आप ट्विटर पर देख रहे हैं तो आप मेरे चैनल को फॉलो करिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।